नबसकार दोस्तों, दोस्तों आज हम आपके लिए तीन ऐसे स्टॉक्स लेकर आए हैं जो 2022 में बहुत अच्छा रिटरन देंगे ये तीनों स्टॉक कॉर्परेट सेक्टर के हैं, तो इन में स्टैबिलिटी भी रहती है चलिए आपको इन स्टॉक्स के बारे में बताते हैं, पहला स्टॉक है टाइटन, स्टॉक ने गिरते वेच पैटन को ज्यादा वॉलियूम के साथ तोड़ा है, ये मुविंग एवरेज रिबन के उपर भी बंद हुआ है, स्टॉक 20 डियमे से उपर है और इसमें तेजी आ रह भी बनाया है, संचेप में शेयर तेजी के पैटन से तूट चुका है, 676 रुपे से उपर की चाल सकारात्मक है, और ये 700 रुपे की परिक्षन कर सकती है, साड़े 600 रुपे पर स्टॉक लॉस बनाये रखें, दूसरा स्टॉक है टाटा कॉम, स्टॉक पूर्व स्विंग हा से उपर बंदुआ और बेस फॉर्मेशन को तोड़ दिया, ये 50 DMA के पास बंदुआ, पिछले चार दिनों से शेयर 20 DMA के उपर कारुबार कर रहा है, आरेसाई ने उच्छ चड़ाव और बुलिश जोन के पास का गठन किया है, MCD लाइन जीरो लाइन के करीब है, ये चलत से उसत रिबन के उपर की कीमत के साथ-साथ प्रतिघंटा चार्ट पर शून्य रेखा से उपर कारुबार कर रहा है, इसने Elder Impulse सिस्टम पर लगातार बुलिश बार बनाए है, KST और TSI एक तेजी के डाचे में है, संचेप में स्टॉक ने बेस फॉर्मेशन को तोड़ दिय 963 रुपए से उपर की चाल सकारात्मक है, और यह 1000 रुपए का परिक्षन कर सकती है, 948 रुपए पर स्टॉप लॉस बनाए रखें, चलिए आपको तीसरे और सबसे शांदार स्टॉक के बारे में बताते हैं, तीसरा स्टॉक है, ट्रिडियंट लिमिटेड, कम्पनी का बि न्यू स्टॉर्स ओपन कर चुकी है, पूरी इंडिया में कम्पनी के पास 18 शोरूम है, कम्पनी अभी न्यू आइडियास पर काम कर रही है, जैसे की बिना केमिकल यूस करके टावल बनाना, उससे एंवायरमेंट का फायदा होगा, कम्पनी का मार्केट कैप 21,938 करोड का ह कम्पनी का 73 दशमलव 2 प्रतिशत हिस्सेदारी प्रमोटर के पास है, कम्पनी पिछले 3 सालों में 0 प्रतिशत सेल्स ग्रोथ और 9 दशमलव 15 प्रतिशत की प्रोफिट ग्रोथ पाचुकी है, कम्पनी के पास 1535 करोड का कर्ज है, कम्पनी ने 2021 में 345 करोड का प्रोफिट किय कमपनी का पी ए रेशियो 32.86 और फेस वैल्यू एक की है कमपनी 0.84 प्रतिशत की डिविडेंट देती है दोस्तों इसका करन्ट स्टॉक प्राइस 36 रुपए के असपास है दोस्तों किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले एक बार खुद जानकारी अवश्य ले हमारे किसी और के केवल कहने पर इन्वेस्ट ना करें यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें धन्यवाद